नमस्कार दोस्तों आप सब का स्वागत है राजस्तान में मही महीने के अंदर बिशन कर्मी पड़ती लेकिन इस बार इस महीने के अंदर यहां सावन जैसी बारिस देखने को मिल रही है जैपपूर, बर्थफूर, अजमेर और जोधपूर संभाग के कई जिलों के अंदर रविवार सुबा बारिस हुई है जोधपूर संभाग में राम देवरा के अंदर रविवार दपय तेज बारिस के साथ ओले भी गिरे वही नागोर के खत्री पूरा के अंदर 6 सेकेंड में एक मोबाइल टावर गिर किया जिसका वीडियो भी सामने आया था जिले में बारिस के करण कईम पेड़ गिरने से आजसे भी हूँ है जङःपउर मोसम केंदर करम सार रविवार को 4 संबागों केंदर 14 जिलों के अंदर ओर हिंज अलर्ट जारी किया गया था मोसम भीवाग ने बिकानेर जसल मेर जोधपूर नगोर पाली चूरू हनमानगर शिर गंगानगर जिलों और आजपास के छित्रों के अंदर तेज में गरजन के साथ मद्यम से तेज बरसा आका से बिजली तेज आंदी चलने के समभावना जताई थी जोदपूर में रविवार को दिन बर बिशन कर्मी ने लोगों को परिशान किया स्याम होते होते आचानक मोसम बदल गया आंदी तुफान के साथ तेज बारिस होने से लोगों को गर्मी से राहत तो मिली लेकिन के जगाया पेड़ गिरे साथ ही दुकानों के आगे लगे लगे टिन शेड गिरने से लोगों को नुकसान भी हुआ है वहीं एक गंटे तक चली तेज बारिस से सडकें बर गई है चलते नालों का पानी सड़कों पर बर गया तेज हवा के कारण रहगिरों का अपना सफर रोकना पड़ा लोग अपनी गाड़ियां साइड में रोक कर इंतजार करने के लिए मजबूर हो गए रामदेरा सहीत आसपास के ग्रामिन चेत्रों गेंदर आंदी तुफान और तेज बारिज के साथ कहीं पेड़ गिर गए हैं दुकानों के आगे लगे टिन शेटन भी उड़ गए हैं बतादे की शिनिवार को रात हुई तुफान और बारिज में डुंगरपूर में एक युग की जान चली गई है वही जुजनों में एक किसान की मोत हो गई है वही राजिस जोदपूर सहीद कई जिलों के अंडर बारिज हुई है एक पक्षिम बिशोब उत्री पाकिस्तान पर बना हुआ है साथ ही एक नेया टरफरे का उत्री पक्षिम राजिस्तान और उसे सटे पाकिस्तान बस्तीत है राजिस्तान मुस्म बिवाग के नुसार आगले दो तीन दिनों के दुरान बिकानेर, जोदफूर, अजमेर, जैपूर, बर्तफूर के अंदर 60-70 किलोमेटर प्रतिगंटा के रफतार से अवाओं के साथ बारिस होने की संबावना जताई गई है दोस्तों आप राजिस्तान के किस जिले यां गाम से है कुमेंट करके जुरू बताएं वीडियो को लाइक है और शेयर जुरू कर दें धन्यवाद